कोविड काल में देश दुनिया की गती को अवरूद कर दिया है ऐसे में पहाडी लोक कलाकार जो लाइव शोज करके और गाने गाकर अपना जीवन यापन करते थे उन्हें आज कथेनाईयों का सामना करना पड़ रहा है यह कलाकार करोना के इस दौर में मजदूरी करने को मजबूर हो गए है पहाडी गाय किशनवर्मा ने आज शिमला मेर सरकार से आर्थिक मदद कीमा की है मशूर पहाडी गाने पिंक पलाजों के गाय किशन वर्मा ने बताया कि वे लगभग 300 से अधिक गाने गा चुके हैं पिंक पलाजों को 2 क्रोड से अधिक व्यूज मिल चुके हैं उन्होंने बताया कि करोना के चलते काम बंध होने के कारण आर्थिक स्थिती खराब हो गई है। उनके साथी कलाकार मज़ूरी करने को मजबूर हो गए है। उन्होंने अपनी लोक संस्कृति को जिन्दा रखने के लिए पहाड़ी वादी गयंत्रों को बढ़ावा देने की मांगी है। 99 परसेंट सर। अब अभी शादी ब्या थोड़ी खुली है सर। जो हमारे ट्रेडिशनल इंस्ट्रॉमेंट बजाने वाले हैं शादी भ्याम में जो बजाते हैं सर। उनका शायद थोड़ा सा काम खुला है जाकि जो तो मंच परफॉर्म करते हैं डांसर है, सिंगर है, एंकर है, और्केस्टर वाले हैं वह लोग तो बिल्कुल मतलब पुर्ण तया इतनी वह टाइट पूजिशन है उनकी फाइनेशली शायद आज तक इतनी टाइट पूजिशन कभी नहीं होगी सर। आप लोग तो लाइने सना दीजिए जी धन्यवाद करना चाहूंगा आपने इस विशे की और ध्यान दिया, कुछ विदाएं हमारी ऐसी असर जो विलुप्त होती जा रही है, जिसमें विलंबित ताले असर, अब आप मैं चलेंज से बोलता हूं सर, आपने कभी भी जो मैं मैं अभी गा रहा हूं सर, आपने कभी भी वो ताल इस मंच पे नहीं सुख़ए।